तो मैंने उनको बड़े पोलाइटली बहुत इज़्ज़त के साथ बोला, भाई मैं तो आपकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, पर I will not, ये सब मैं नहीं कर सकती हूँ। एक दो बार तो मुझे खुद डर भी लगा कि भैया ऐसा कुछ हुआ तो मैंने तो उसको बहुत बुरी तरह झाड़ दिया एक बार किसी एक स्टार को। तो अगले दिन सेट पे गई तो मैं खुद बड़ी डरी हुई, मैंने कहा यार ये तो मैं तो अभी नई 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 आई हूँ और ये तो इस्टेब्लिश्ड है, क्या होगा।
हम आपके हैं कौन, जब आप ये मूवी कर रही थी तो सेट पे किस तरह का माहौल रहता था? आ, सलमान खान किस तरह के हैं, थोड़ा सा क्योंकि व्यूअर्स भी जानना चाहेंगे, क्योंकि पब्लिकली तो सब जानते हैं लेकिन ऑफ द कैमरा आप लोग कैसे रहते हैं वो बताएं।
लेकिन हम बीवी नंबर वन कर रहे थे डेविड के साथ हमने, हाँ, तो उसमें भी उसकी माँ थी। और हम लोग वेट करें, मैं और करिश्मा तैयार हो रहे थे, नौ बजे की शिफ्ट थी, मेकअप वगैरह रेडी, सलमान भाई आ ही नहीं रहे, आ ही नहीं रहे। तो डेविड जी फ़ोन कर रहे हैं कि कहाँ है, तो बोले भाई साहब भाईजान निकल गए, भाईजान निकल गए। <laughs> तो हम महबूब में शूटिंग कर रहे हैं और वो सलमान भी बांद्रा में ही रहता है, तो कहते हैं कि यार वो घर से निकला अभी तक महबूब नहीं पहुंचा।
पीछे एक सीन हुआ था, हम देख रहे थे, एक खबर आई थी वो जो तनुश्री दत्ता के साथ केस हुआ था, वो सेट पे ऐसे ही कुछ चीज़ें हुई थी, नाना पाटेकर का उन्होंने नाम मतलब ओपनली नाम लिया था, चीज़ें हुई थी, आई थी, अब तो अब फॉरेन में शिफ्ट हो गई हैं वो। तो वो खुल के ऐसे नाम ले रही हैं, तो कभी ऐसा कोई होता है मतलब एक्ट्रेस के अंदर डर कि अगर मैंने किसी पर्टिकुलर कोई स्टार का या डायरेक्टर का नाम ऐसे ले दिया तो उनके करियर पे इफेक्ट पड़ेगा?
डेफिनेटली होता है, क्योंकि there is no doubt it is hero oriented male dominated society. तो मतलब ये है कि I had to do the play और मेरे मतलब mother is in the ICU.
नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम पहाड़ के गौरव और मैं हूं आपके साथ सरिता तिवारी। आज के इस कार्यक्रम में हम आपको मिलवाने वाले हैं एक बेहतरीन एक्ट्रेस हिमानी शिवपुरी जी से, और इनसे मैं और परिचय, आप तो आई थिंक किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, लेकिन इनके, इनके बारे में आपको बताऊं तो कई सारी मूवीज़ में आपने इन्हें देखा होगा। हम आपके हैं कौन में सलमान खान के साथ आपने देखा होगा, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में आपने शाहरुख खान के साथ देखा, और ऐसे बहुत सारी सुपरहिट फिल्में रही हैं जिनमें आपने काम किया है और कई सारे सीरियल्स में भी। मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका।
थैंक यू, बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बातें करके सरिता, और अपने शहर आकर बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक यू कि आपने मुझे उत्तराखंड तक में बुलाया।
देखिए, इस वक्त आप Dehradun में हैं, आपने कहा अपने शहर में, और आप जब मुंबई से यहाँ पर आती हैं तो कैसा महसूस करती हैं, क्योंकि यहाँ से आप तब निकली जब आपने स्ट्रगल शुरू किया था, और अब जब आती हैं तो सक्सेसफुल करियर है आज आपका, कौन नहीं आपको जानता है, कैसा महसूस करती हैं यहाँ के आसपास आपके जो पड़ोसी हैं अब कैसा रिएक्ट करते हैं?
देखकर बड़े खुश होते हैं। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण बताती हूँ। मैं मसूरी गई थी, वहाँ मेरे वहाँ भी मेरा घर है, तो मैं ऐसे ही चल रही थी तो वहाँ कोई पड़ोसी रहते थे और वो औरत बेचारी घास चराती है, तो उसने सडनली मुझे देखा और आके मुझे गले से लगा लिया। अरे मतलब आप तो हमारे आपको देखकर इतनी खुशी मिलती है जब भी हम आपको टीवी और सिनेमा में देखते हैं, आप तो हमारी शान हैं और आप आती हैं, मैंने सुना था, लेकिन आज पहली बार आपसे मुलाकात हुई। तो जिस प्रेम से वो मिली ना, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा। मैं भी उसके साथ पाँच मिनट बातें की ताकि उसको अच्छा लगे। तो यही है। और यहाँ पे जब मैं इधर वॉक के लिए जाती हूँ मॉर्निंग या इवनिंग में, तो पड़ोसी मिलते हैं, अरे कहते हैं हेलो आप आए हुए हैं, और कुछ लोग तो रुक के फ़ोटो भी खिंचाते हैं, तो अच्छा लगता है। It's part of the celebrity life कि लोग आपको पसंद करते हैं। कुछ लोग तो इसका बहुत uh, उस तरह से रिएक्ट करते हैं, कुछ स्टार्स की तंग आ जाते हैं वो फ़ोटो से, लेकिन मुझे लगता है ये लोगों का प्रेम है और उसी की वजह से कि लोग हमको पसंद कर रहे हैं, अच्छा लगता है। और लोगों को भी अच्छा लगता है, खासकर यहाँ पहाड़ के लोगों को कि हमारी जो एक है, क्योंकि मैं उस वक्त गई थी बम्बई में, जब उस वक्त मैं फ़िल्मों में मैंने अपना काम करना शुरू किया था, जब उत्तराखंड से, तब तो उत्तराखंड भी नहीं था, यूपी का पार्ट था, तो तब लोगों को समझ ही नहीं आता था, उनको बताएँ कि आप पहाड़ से हैं कि कहाँ से हैं। तो मैं आई थिंक पहली महिला थी इस रीजन से जिसने थिएटर में और फिर फिल्म में अपना इस लाइन में प्रवेश किया और थोड़ा सा काम मिला, नाम कमाया। तो लोग ऐसा कहते थे कि एक तो बचेंद्री पाल जिसने <laughs> पहाड़ चढ़ा और एक हिमानी भट्ट शिवपुरी है जिसने कि फिल्म दुनिया में अपना नाम कमाया। तो बहुत अच्छा लगता है और लोग लोगों को लगता है अपनापन कि अपने पहाड़ की नौनी है, ये पहाड़ की नौनी है जिसने आ, मतलब जिसको हम देखते हैं। तो वैसे भी जो आप पर्दे पे देखते हैं तो वो आपके नज़दीक हो जाते हैं, और ये तो क्योंकि उसी रीजन से है तो लोगों को बहुत अपनापन और जो प्यार देते हैं, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है।
एक सवाल पूछना चाहूँगी, एक तब का दौर था जब आप इस इंडस्ट्री में अपना नाम बनाने के लिए, अपनी पहचान बनाने के लिए यहाँ से निकलती हैं, और एक अब का दौर है। अगर मैं दोनों दौर में डिफरेंस की बात करूँ तो तब ज़्यादा आप संघर्ष महसूस करती थी या आपको लगता है कि अब ज़्यादा संघर्ष है या अब कम है, मतलब किस तरीके से देखती हैं?
देखिए, पहले मुझे लगता है कि उस दौर पे ज़्यादा संघर्ष था, क्योंकि उस वक्त सिर्फ दो ही वो थे माध्यम, एक तो टीवी था और एक सिनेमा था। और
सोशल मीडिया I think उतना नहीं था ही नहीं।
सोशल मीडिया तो बिल्कुल नहीं के बराबर था। मतलब मुझे याद है कि जब मेरा पहला सीरियल इतना हिट हुआ था देवकी भौजाई, क्योंकि टेलीविज़न हर एक घर घर से पहुंच जाता है, लेकिन आज का जो सोशल मीडिया से आपको जो हाइक मिलता है वो तो उस वक्त कंपैरिजन ही नहीं थी। मतलब आप सडनली मतलब पहले तो टीवी तो घर घर तक पहुंचाता था और लोग सिनेमा घर जाने में तो थोड़ा सा जो फिल्म हिट होती थी तो आपको देखते थे, लेकिन ये आपके फ़ोन पे है सोशल मीडिया, लोग आपको देख रहे हैं तो आप इंस्टेंट स्टार्स हो जाते हैं इंस्टा में, यूट्यूब में। आजकल तो इतने सारे टिकटॉक है, कितने सारी वैरायटीज़ हैं और आजकल इतने वैरायटी प्रोग्राम्स हैं। आप देखिए हमारे उत्तराखंड से उस वक्त तो मैं ही अकेली थी, लेकिन आजकल कितने सारे कलाकार पहुंच गए हैं। हमारे जुबिन नौटियाल और नेहा कक्कड़, हालांकि वो उत्तराखंडी नहीं है मगर है तो rishikesh से ही। तो हमारे क्योंकि ये रियलिटी शोज़ इतने आ गए तो लोगों को मौका मिला अपना टैलेंट दिखाने के लिए। लेकिन हमारे पास तो वही था, या तो टीवी में अपने आप को प्रूव करो या फिल्म में करो, और फिल्म चल गई तो आपको और काम मिलता था। तो अब मुझे लगता है, देखिए संघर्ष तो करना ही पड़ता है, क्योंकि एक तो आप आउटसाइडर हैं। आप अगर यहाँ की बात करें कि उत्तराखंड से कोई जाता है तो आउटसाइडर को इनर सर्कल में घुसने के लिए, वो किसी भी मीडिया में हो, आपको अपने प्रेस मीडिया में भी लगता होगा, आउटसाइडर को इनर सर्कल में घुसने के लिए स्ट्रगल तो है ही, क्योंकि आ, लेकिन आजकल थोड़ा सा ज़्यादा आसान, मैं ये नहीं कहती हूँ कि बिल्कुल ही आसान हो गया, थोड़ा सा आसान ये कि काफ़ी सारे मीडियम्स हैं, ओटीटी प्लेटफॉर्म है और जो ये सोशल मीडिया है।
इवन कई सारे हम ऐसे भी देखते हैं कि कुछ इंस्टा से स्टार बन गए हैं और कुछ यूट्यूब से, और उनको फिर क्योंकि वहाँ पर वो अपनी स्किल्स दिखाकर एंड then वो you know वैसे ही सिलेक्ट हो जाती है, उन्हें कुछ मूवीज़ मिल गई हैं। मैंने कईयों को ऐसा देखा है, लेकिन आपके ज़माने में ऐसा नहीं था। आपको अपना टैलेंट दिखाना है तो कैसे दिखाएंगे? डायरेक्टली आपको या तो सीरियल्स या मूवी मिलेगी तभी आप दिखा सकते हैं पब्लिक को। तो कैसे हो पाता था कि अपनी स्किल्स दिखानी है, कैसे?
देखिए अ, मेरे साथ तो ऐसा हुआ था कि मैं अ, मैंने यहाँ से जाके दिल्ली राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में मैंने तीन साल की ट्रेनिंग ली, उसके बाद एनएसडी रेपर्टरी ज्वाइन की। तो हम लोग अ, जब प्लेस करते थे तो सबसे पहले जो सीरियल बन रहा था हम लोग, तो उसमें मुझे अ, मनोज श्याम जोशी, वो हमारे उत्तराखंड के ही हैं, वो उसके लेखक थे। और कुमार वासु मुझे बुलाया था कि हम लोग में छुटकी का रोल ऑफ़र किया था, लेकिन उसमें ये था कि हफ्ते में दो बार, और वो समय था एटीज़ की मैं बात कर रही हूँ, तब एक जो एक एपिसोड था वो चार पाँच दिन में बनता है, बनता था, तो दो दिन मतलब कि आपका पूरा <laughs> वीक आपके पास कोई समय नहीं है। आजकल तो ऐसी रफ्तार हो गई है and technically also things are advance कि लोग एक दिन में एक एपिसोड उनको बनाना पड़ता है, हो सकता है डेढ़ दिन, उससे ज़्यादा करेंगे तो लॉस है। और फिर टाइम के अगेंस्ट दे फाइटिंग, क्योंकि आजकल मंडे टू फ्राइडे का हो गया है एपिसोड।
डेली सोप जिसको कहते हैं। तो तब मैंने ये सोच नहीं सकती थी कि मैं थिएटर छोड़ूं, लेकिन कुछ साल के बाद जब मुझे दूसरी बार एक मनोज श्याम जोशी का दूसरा वो था सीरियल हमराही, जिसमें एक देवकी भौजाई का कैरेक्टर बॉम्बे वाले ढूंढ रहे थे, तो ऐसे पूछते थे, उस टाइम भी पूछते थे कि भाई दिल्ली में कोई एक्ट्रेस है, तो मनोज श्याम जोशी ने ही लिखा था उसको। उन्होंने कहा है तो एक हिमानी भट्ट है शिवपुरी, लेकिन वो थोड़ी पागल है। उसको मैंने हम <laughs> लोग में जब पूछा था तो उसने मना कर दिया था। तो खैर मैं आई बम्बई और मेरे पाँच चार पांच नाटक थे अलग अलग किस्म की, उसमें मेरी भूमिका थी। तो प्रोड्यूसर और डायरेक्टर दे अप्रोच्ड मी, तो मुझे लगा हाँ ठीक है, क्योंकि गुलजार साहब भी आए थे नाटक देखने, सतीश कौशिक जी भी आए थे, तो मैंने सोचा हो गया, बात गई। और मेरे हस्बैंड को भी रोल ऑफ़र किया, माय हस्बैंड उस टाइम वो ज़िंदा थे, तो वो मुझसे ज़्यादा एक्साइटेड थे। तो हम लोग आए, हमराही हमने किया, और चांस की बात है ना, डेस्टिनी होती है कि मेरा जो देवकी भौजाई है वो एकदम से हिट हो गया। तब मुझे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी कि मैं क्या करती हूँ, नहीं तो उससे पहले मैं जब थिएटर करती थी तो जैसे मैं हमारा एन एस डी रेपर्टरी में नाइन टू फाइव का जॉब होता था, तो मैं हम चार्टर्ड बस में बैठती थी और भी ऑफिस के लोग जाते थे, और फिर पाँच बजे परफॉर्मेंसेस होती थी तो शाम को होता था। तो जब मैं उन्हीं के साथ वापस आती थी तो ऐसी बातें करते थे कि आप क्या करती हैं, तो मैं कहती थी कि मैं थिएटर करती हूँ। तो लोग बोलते थे नहीं नहीं वो तो ठीक है, लेकिन उसके अलावा, क्योंकि वो इमेजिन ही नहीं कर सकते थे कि ये किसी का प्रोफेशन हो सकता था। लेकिन जब मेरी देवकी भौजाई घर घर में पहुंच गई तो तब मुझे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी कि मैं क्या करती हूँ। और बम्बई की एक ख़ासियत है कि अगर आप एक बार अपने एक बार अपने अपना टैलेंट दिखा दिया तो फिर आपको हाथों हाथ ले लेते हैं। और मेरी जो फर्स्ट कमर्शियल फिल्म मुझे मिली थी, क्योंकि सूरज बड़जात्या और राज बाबू ने मेरा आज़र का ख्वाब एक बर्नार्ड शॉ का पिगमेलियन है, उसका उर्दू अडेप्टेशन देखा था, तो तब वो हम आपके कौन की स्क्रिप्ट लिख चुके थे, तो उन्होंने मुझे बुलाया अपने ऑफिस में, और राज बाबू ने तो बोला आप तो, I was doing the lead roles in all the plays, कि आप तो मेन रोल करती हैं तो ये आप क्या लायक तो नहीं है, पर सूरज जी ने स्क्रिप्ट लिख दी थी और आपका प्ले देख के उन्होंने एक मुस्लिम कैरेक्टर क्रिएट किया, रज़िया बेगम। तो मैंने फिर तीन घंटे की कहानी सुनी, गाने सुने, और काम भी चाहिए था क्योंकि अब सब कुछ छोड़ छाड़ के दिल्ली से सब घर बार मतलब फर्नीचर वगैरह बेच के चले गए थे। मेरे हस्बैंड ने ही बोला कि चलो चलो चलो, तो अब मैंने कहा हाँ, तो वो फिल्म की, और वो फिल्म सुपर डुपर हिट हो गई। तो वो फिल्म के रशेस शायद आदित्य चोपड़ा ने देखे थे, फिर उन्होंने मुझे दिलवाले दुल्हनिया में लिया। और फिर दिलवाले का जो असिस्टेंट था करण जौहर, वो जब कुछ कुछ होता बना रहे थे तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि ma'am I am making a film and there is a role for you, Rifat भी। तो उस तरह कुछ कुछ होता, इस तरह एक के बाद एक ऐसे सिलसिला चलने लगा।
तो ऐसे फिर फिल्मों में शुरुआत हुई।
मूवीज़ का जिक्र करूँगी, आपने बताया पहली एक, हमारे लिए तो भैया पहली हिट मैं वही कहूँगी जो हम आपके हैं कौन।
हम आपके कौन हैं जी।
तो हम आपके हैं कौन जब आप ये मूवी कर रही थी तो सेट पे किस तरह का माहौल रहता था, आ, सलमान खान किस तरह के हैं, थोड़ा सा क्योंकि व्यूअर्स भी जानना चाहेंगे, क्योंकि पब्लिकली तो सब जानते हैं लेकिन ऑफ द कैमरा आप लोग कैसे रहते हैं वो बताएं।
वो ऑफ द कैमरा, खैर वो मेरी पहली बड़ी कमर्शियल फिल्म थी और मैं पहाड़ी लड़की और थिएटर में, तो पहले तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता था। मैं सेट पे पहली बार गई तो माधुरी दीक्षित बैठी थी अपनी मेकअप और हेयर के साथ, तो सूरज जी लाए कि she is a very talented actress from National School of Drama, तो माधुरी दीक्षित खड़ी हो गई। She is so humble and wonderful human being. तो मैं I was very touched और मैं थोड़ा सा डर भी गई क्योंकि उस फिल्म में इतने बड़े बड़े स्टार्स थे, uh, मतलब बिंदु जी थी और सतीश शाह थे और uh, सलमान खान और माधुरी माधुरी जी तो नंबर वन थी उस वक्त, और मतलब रीमा लागू, अनुपम मेरे सीनियर थे, लेकिन अनुपम को मैं थोड़ा बहुत जानती थी क्योंकि वो हमारे प्लेज आकर देखते थे एनएसडी में बीच बीच में। तो आ, मैं इतनी डरी हुई रहती थी, मैं ना सेट पर ना किताब पढ़ती थी, मैं बुक वर्म थी शुरू से और मेरे को समझ भी नहीं आता था। तो पहली बार जब मैं सेट पे एंटर हुई, एक तो माधुरी दीक्षित खड़ी होगी, वो मतलब मेरे लिए ऐसा।
सलमान खान से जैसी पहला इंटरेक्शन।
हाँ, सलमान खान से भी बताती हूँ मैं।
हाँ
तो सलमान खान से मतलब ये हुआ कि सलमान खान के हम वो सीन कर रहे थे कि वो मैं और वो आते हैं सतीश शाह और ऐसी कुछ बात होती तो मैं ऐसी वो लेके, तो वो ऐसी कुछ करके आता है चची जान, और वो एकदम से उसने मुझे गोदी में उठा लिया। हमने रिहर्सल की नॉर्मल, तो उसमें तो उसने ऐसा कुछ नहीं किया, ऐसे ऐसे, और जैसी वो चची जान झूम करके उठा लिया। तो ये तो मेरा थिएटर का ही बैकग्राउंड था कि मैं ऐसे ऐसे कुछ नहीं किया कि मैं उसको प्ले अलोंग किया क्योंकि हम लोग इम्प्रोवाइजेशंस कर सके थे। तो anyway Suraj ji like the shot, he says हाँ लेट्स कीप इट. तो आ, वो ऐसी है, बहुत ही बदमाश है, शैतान, मतलब उनके दिल में अभी भी वो बच्चा ज़िंदा है। मैं सलमान की एक और एक किस्सा सुनाती हूँ, बहुत सारे किस्से हैं, लेकिन हम बीवी नंबर वन कर रहे थे डेविड के साथ हमने, हाँ, तो उसमें भी उसकी माँ थी और हम लोग वेट करें, मैं और करिश्मा तैयार हो रहे थे, नौ बजे की शिफ्ट थी, मेकअप वगैरह रेडी, सलमान भाई आ ही नहीं रहे, आ ही नहीं रहे। तो डेविड जी फ़ोन कर रहे हैं कि कहाँ है, तो बोले भाई साहब भाईजान निकल गए, भाईजान निकल गए। <laughs> तो हम महबूब में शूटिंग कर रहे हैं और वो सलमान भी बांद्रा में ही रहता है, तो कहते हैं कि यार वो घर से निकला अभी तक महबूब नहीं पहुंचा। खैर उसने बोला चलो, मेरा और करिश्मा का कोई सीन था वो स्टार्ट किया, और जैसे ही हम सीन कर रहे थे इतने में सलमान खान की एंट्री हुई, वो सीधा शॉट चल रहा है और सीधा मामी जान आके मुझे ऊँ कर रहा है, शॉट चल रहा है। अब डेविड भी कुछ नहीं कहा, कट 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 कट, तो वो भी कह रहा है हाय हाय, अब उसको अभी बड़े हीरोज़ को तो कोई कुछ नहीं कहता। खैर तो ये ऐसा हुआ। तो this is Salman, you know, very spontaneous और बहुत ही अच्छा है मुझे। और एक और उसकी खासियत है कि वो ना अपने घर से खाना बना के लाता है, तो उसमें तो लाता ही था चुपके से, क्योंकि वहाँ तो सब वेजिटेरियन है, ईद को या ऐसे कुछ बिरयानी लेके आता था। लेकिन हम लोग एक कलर्स के साथ एक शो कर रहे थे जिसमें वो कलर्स का अवार्ड शो होता ना, तो उसमें ही वॉज डूइंग, उस time he was hosting, he and Sanjay Dutt were hosting some programme. तो मैं और अपरा मेहता ना हमको वो बनाया था उन्होंने, उसका वो जो क्या कहते हैं एंकर उस शो का। तो हमको, हम गए वहाँ उसकी शूटिंग पे। अब वो उसकी जो who is looking after his affairs, तो उसने बोला भाई ये तो why would he कम, क्योंकि एक्टर्स ऐसे नहीं आते जब तक कि वो नहीं, क्योंकि वो ही कहती ये तो शो कर रहा है और ये आ, इसका इसकी तो बात ही नहीं हुई थी, क्योंकि ही वॉज वो डांस भी कर रहे थे, वो अलग है, तो why should he appear in this you know. तो खैर बड़ी मुश्किल से अब हम सुबह से बैठे हुए, मैं और अपरा, तो फिर मैंने कहा यार ये तो बहुत पता नहीं वो करे कि यस यस, और वो बाकी लोग, हमने कहा कब होगी हमारी शूटिंग, कब होगी, बता नहीं रहे कुछ, देखो टेल अस ना कि क्या हो रहा है। फिर मेरे को हल्की सुनाई दी तो मैं सीधे आई मार्च्ड देयर, और सलमान और वो थे संजू उधर खड़े हुए, तो संजू के साथ भी मैं फिल्म कर चुकी थी, तो उसकी भी मैंने माँ का रोल किया था एक फिल्म में। तो वो आए मेरे पास, हाय हाय, मैंने कहा हाय हाय क्या तुमको तब से बिठा रखा है, दे दो यार दो सेकंड की बात है। तब वो माने okay okay we'll do it we'll do it, पर उसने कहा पहले you have to eat food. तो वो फिर से एज यूजुअल घर से खाना लाया था। तो उस दिन ऐसा कोई, मैं कुछ दिन नहीं खाती हूँ नॉन वेज, तो नॉन वेज था, तो मैं बोली नहीं नहीं I have already had my lunch, मैं उसको नहीं बता पाती <laughs> कि मैं आज नहीं खाऊंगी। तो खैर वो हो गया हमारा इंटरव्यू, मतलब we did a session with him. उसको मैंने बोला ऐसे आऊँगी ऐसे, चलो चलो, वो हो गया। तो ये लोग ऐसे हैं, दे लाइक बच्चा संजू, हाँ बहुत चुलबुले।
काफ़ी चुलबुले हैं। आपने शाहरुख खान के साथ भी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कुछ कुछ होता है में भी आप थे।
डी एल जे किया, कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, और एक बहुत बड़ी फिल्म बनी थी जो बाद में डिजास्टर हुई, त्रिमूर्ति।
उसमें ऐसा क्या है?
उसमें नहीं नहीं वो तो फ्लॉप हो गई थी क्योंकि वो बहुत बड़ी फिल्म थी, सुभाष घई प्रेजेंस, मुकुल आनंद डायरेक्ट्स, और सन, उसमें संजू संजय दत्त को होना था पर वो उस वक्त पकड़ा गया, तो then Anil Kapoor came in, so Shahrukh और जैकी और वो थे।
लेकिन हिट भी तो कई हुई हैं।
हिट तो बहुत हुई, नहीं वो तो बहुत सुपर हिट तो बहुत हुई।
सुपर हिट।
मतलब एक टाइम तो ऐसा होता था कि लोग बोलते थे, डेविड बोलता था अच्छा अभी इस फिल्म में नहीं लिया ना तो तेरे पास डेट नहीं है, ये फिल्म नहीं चलेगी, <laughs> क्योंकि लकी, क्योंकि टच वुड मतलब काफ़ी सारी आई, अगर एक बार मैं देख रही थी कि टॉप टेन ग्रॉसर्स में चार फिल्में मेरी थी, like you know D D L J, हम आपके कौन, कभी खुशी कभी गम, और एक और थी कुछ कुछ होता है।
कुछ कुछ होता है।
Right from Mother India to the present times में four my films were there, so that is a great achievement. Shahrukh is a wonderful person. और मुझे पता नहीं था, जब मैं शाहरुख से पहली बार मिली तो उसने मुझे बोला, I think it was Trimurti only, कि मैम जिस फिल्म में आप हीरोइन थी, uh, उसमें मैं क्राउड का रोल कर रहा था, क्राउड तो नहीं कर रहा था but he was doing a small character. एक फिल्म बनी थी, it was the first English films where Annie gives it those ones, और उसको अनुराधा चोप अनुराधा चोपड़ा है, अनुराधा वो कौन है उनकी, विनोद, हाँ अनुराधा चोपड़ा है ना, ग्रेट फिल्म क्रिटिक, हाँ विनोद चोपड़ा की, विधु विनोद चोपड़ा की वाइफ। तो उसने टॉप फिफ्टी फिल्म्स में उसको रखा है, where Annie gives it those ones. तो उसमें एक जो एनी था, it's about bohemian architectural life, उसकी स्क्रिप्ट लिखी थी अरुंधति रॉय ने, बुकर विनर जो है। तो उसकी मैं एक हरियाणवी, मैंने एक हरियाणवी प्रोस्टिट्यूट का कैरेक्टर प्ले किया था, मैं उसकी गर्लफ्रेंड होती थी, रोमांटिक एंगल। तो उसी फिल्म में मैंने जब दोबारा वो फिल्म देखी, मैंने कहा हाँ इसमें शाहरुख है। तो वो थिएटर करता था एंड थिएटर की वजह से you know he has this thing कि वो क्यूज़ देता है। जैसे कि मेरा एक डी डी एल जे में uh, वो सीन बहुत लोग पसंद करते हैं ना, साड़ी वाला, क्या लोग कहते हैं कि बहुत अच्छा है, वो अभी तक याद है।
साड़ी वाला करेक्ट। हाँ,
एक वो और एक अनुपम जी के साथ जो बहारों फूल, तो मैं बताती हूँ वो ऐसा सीन था कि मेरा और साड़ी वाले के शॉट अलग है और शाहरुख अलग है।
हाँ।
खिड़की पे वो ऐसे ऐसे केला खा रहा है और ये करता है ऐसे, लेकिन you know he coming from theatre background, मेरा जब क्लोजेस हो रहे थे और हमारे टू शॉट, वो बेचा बेचारा तो नहीं कहूँगी <laughs> मतलब he was standing there and giving all the cues, तभी वो सीन इतना अच्छा निकल कर आया, क्योंकि कोई भी सीन आप अकेले नहीं कर सकते, it's a two way traffic.
हाँ, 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 अकेले नहीं कर सकते।
तो वो अंडरस्टैंड uh, करता है, तो ये उसकी खासियत है कि वो परदेस में भी जब मैं इतना हल्ला बुल्ला करती हूँ तो वी रिहर्स्ड फॉर इट, तो हमको बड़ा मज़ा आता था with Shahrukh, and he is a thorough gentleman और वो बहुत ही वेल मैनर्ड, जैसे यूजुअली इंडियन मेल्स ऐसे नहीं होते, कहना तो नहीं चाहिए <laughs> लेकिन वो जैसे कि वो ये ब्रिटिश सभ्यता है ना कि लेडी आती है तो आप खड़े हो जाते हैं और उसके लिए दरवाज़ा खोलते हैं और वो पहले बैठेगी फिर आप बैठते हैं, this is typical western culture.
हम्म, हम्म।
तो ये उसमें अदब जो है वो उसमें है, तो दैट इज़ वेरी ही, वो बड़े रिफाइंड किस्म के और बहुत ही अच्छे इंसान हैं।
अगर हम आज के दौर में इस इंडस्ट्री में बात करें तो स्ट्रगल बनाने के लिए बहुत सारे युवा होते हैं, अलग-अलग स्टेट से मुंबई की तरफ भागते हैं, उत्तराखंड से भी जाते हैं, तो कहीं ना कहीं एक हम सुनते हैं कि कास्टिंग काउच का शिकार हो जाते हैं। ऐसी कोई घटनाएँ आपकी लाइफ में कभी हुई हैं, कभी कोई डायरेक्टर या कभी कोई प्रोड्यूसर इस तरह का कोई मिला हो?
जी, मतलब बीइंग अ वुमन, एक औरत जब घर से बाहर जाती है तो भले ही आपकी, मुझे लगता है आपकी प्रेस में भी हो या हॉस्पिटल में भी हो, हर जगह, क्योंकि क्या होता है कि it's you can't deny it male dominated society है, तो वी विमेन हैव टू, हमको डबल फाइट करनी पड़ती है कि हमको अपना टैलेंट प्रूव करने के लिए।
हर जगह हाँ।
और अ,
और आप आउटर है, मतलब आपका अंदर कोई नहीं है, कोई आका नहीं बैठा है, गॉडफादर नहीं है, लेकिन फिर भी आपको वहाँ पे अपना टैलेंट दिखाना है तो और बच के भी रहना है।
जी जी। नहीं नहीं ऐसा अ, मेरे को आई विल नॉट नेम, एक एक दो तो बहुत बड़े डायरेक्टर्स थे, बट you know ऐसी बात नहीं है। मतलब मैं मुझे खुद बहुत डर होता था, मैं कभी भी फिल्म इंडस्ट्री में जाने को इंटरेस्टेड नहीं थी, मुझे लगता था कि बहुत ही ख़राब सी जगह है। लेकिन मुझे बाद में आने के बाद पता चला it is like any other industry. भाई आदमी तो आदमी ज़ात तो आदमी है, चाहे वो आपका प्रोफेसर टीचर टीचिंग लाइन में भी ये है, डॉक्टरी प्रोफेशन में भी ये है, कहीं भी जाओ क्या होता है, जो स्ट्रॉन्गर होता है वो जो वीक होता है, और वुमन को हमेशा वीक समझा जाता है, उसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेगा। अब it is upon the woman कि वो प्रिपेयर्ड है एक्सप्लॉइट होने के लिए, तो फिर तो कोई नहीं, और अगर if she is not prepared तो ऐसी बात नहीं है कि उसको काम नहीं मिलेगा, क्योंकि I have faced it and there many other actors जिन्होंने नहीं एक्सप्लॉइट होने दिया, क्योंकि I was confident, तो मैंने उनको बड़े पोलाइटली बहुत इज्जत के साथ बोला, भाई मैं तो आपकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, पर आई विल नॉट, ये सब मैं नहीं कर सकती हूँ। और कोई बात नहीं, क्योंकि बॉम्बे में किसी चीज़ की कमी नहीं है, एक नहीं तो दूसरी होती है, तीसरी होती है, तो फ्रस्ट्रेशन कोई निकाला तो ठीक है, ये उसका लुकआउट है। लेकिन मुझे या जो भी कोई औरत है उसको अगर अपने टैलेंट पे कॉन्फिडेंस है तो उसे कोई ज़रूरत नहीं है कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए। मतलब I am sitting in my home town and मतलब I can say with pride कि I have never compromised. मैंने जो कुछ भी किया अपनी मर्ज़ी से किया है, स्वतः किया है। और अगर किसी ने एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की तो, क्योंकि हम पहाड़ी लड़कियां भले ही सीधी हैं लेकिन अरे हम लोग शेरनी होती है <laughs> मतलब हाँ हम तो शेरनी होती, मतलब डेविड कहता था तो, तो शेरनी है यार तू तो <laughs> मतलब किसी की मजाल जो आपकी मर्जी के बगैर आपको टच करे या प्रोपोजिशन करे, it is up to you how you deal with it.
पहाड़ की तरह मजबूत, नो डाउट। hmm.
आपको लड़ाई झगड़ा करने की भी ज़रूरत नहीं है। और पोलाइटली, और एक दो बार तो मुझे खुद डर भी लगा कि भैया ऐसा कुछ हुआ तो मैंने तो उसको बहुत बुरी तरह झाड़ दिया एक बार <laughs> किसी एक स्टार को।
आप पोलाइटली बोल देती थी। अब क्या होगा?
तो अगले दिन सेट पे गई तो मैं खुद बड़ी डरी हुई, मैंने कहा यार ये तो मैं तो अभी नई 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 आई हूँ और ये तो इस्टेब्लिश्ड है, क्या होगा।
अच्छा।
तो खैर और वो शाम की किसी वहाँ पे हम लोग गए हुए थे, मैं किसी का नाम नहीं लूँगी, पर हम लोग मनाली में दो चार सेट्स में ना ऐसी इवनिंग में वो आग जली और थोड़ी सी पार्टी हो रही थी, तो कुछ रंगीन मूड में थे, तो किसी ने कुछ बोला तो खैर मैंने तो उसको खूब सुना दिया। फ़ोन बाद में फ़ोन किया तो फ़ोन पे मेरी हेयर ड्रेसर मेरे साथ थी, वो कहती हाय मैडम आपने उसको क्या क्या बोल दिया। और मैं खुद सुबह घबरा रही कि क्या होगा। खैर जब हम सेट पे गए तो वो आदमी भी घबराया हुआ, तो फिर वो मेरे पास चुपके से आए, I am very sorry. मैंने कहा है क्या, अबाउट what? तो उसने बोला I said certain. मैंने कहा I don't remember. ओ, तो मैंने ऐसे प्रिटेंड किया क्या, तो तब वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त बन गया। <laughs> और उसने मतलब I just try to ignore it, but I I didn't, मतलब मैं चाहती तो
पहले आप घबरा रही थी और पता चला कि वो उल्टा घबरा रहा था।
क्योंकि जो आदमी ऐसी गलत बात करता है वो खुद भी डरपोक होता है, सबसे बड़ा डरपोक वो होता है जो आपके साथ ऐसा करे।
वो होता है, हाँ।
और आप अगर उसको स्नब कर दो, लेकिन आप ये नहीं कि उसका डंका बजाओ या ऐसा कुछ करो, क्योंकि ऐसा करने से खाली एटमॉस्फेयर बदमज़गी ख़राब होती है।
हम्म। अच्छा, जैसे डंका बजाने वाली बात कही, पीछे एक सीन हुआ था, हम देख रहे थे, एक खबर आई थी, वो जो तनुश्री दत्ता के साथ केस हुआ था, वो सेट पे ऐसे ही कुछ चीज़ें हुई थी, नाना पाटेकर का उन्होंने नाम मतलब ओपनली नाम लिया था, चीज़ें हुई थी, आई थी, अब तो अब फॉरेन में शिफ्ट हो गई हैं वो। तो वो खुल के ऐसे नाम ले रही हैं, तो कभी ऐसा कोई होता है मतलब एक्ट्रेस के अंदर डर कि अगर मैंने किसी पर्टिकुलर कोई स्टार का या डायरेक्टर का नाम ऐसे ले दिया तो उनके करियर पे इफेक्ट पड़ेगा?
डेफिनेटली होता है, क्योंकि there is no doubt it is hero oriented male dominated society. तो मीटू में कुछ लोग बाहर आए थे, वो मीटू था, और कुछ लोग ने बोला था, बट you know डर डर के।
हाँ, हाँ।
और ये हमेशा ये हमेशा इंडस्ट्री में क्या होता है कि एक्टर की लाइफ बड़ी इनसिक्योर होती है, तो कभी भी ऐसा कोई अगर एक्टर स्टैंड लेता है तो उसके साथ बहुत कम जल्दी से, ये एक बहुत बड़ी कमी है, कम करते हैं।
हम्म। स्टैंड लोग कम करते हैं। हम्म।
इट्स नॉट लाइक हॉलीवुड या ऐसा है, वो लोग इतने ब्रेव नहीं है, क्योंकि हर एक को अपनी रोज़ी रोटी कमानी है, it is a reality. But मेरा तो सिर्फ ये मानना है कि अगर देखिए आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़, और आपको वीक होने की कोई ज़रूरत नहीं है, if you are talented. देखिए दो तरीके होते हैं आगे बढ़ने के लिए, मुझे वहाँ पहुँचना है तो एक तो मुश्किल रास्ता है और एक एकदम सीधा शॉर्टकट है, तो आपके ऊपर है। अगर आप आप में दृढ़ इरादा है, कॉन्फिडेंस है, तो I I always choose the difficult path, क्योंकि वो आपको सस्टेन आप करते हैं। शॉर्टकट में तो फिर आप कहीं खो जाते हैं।
मैं यही पूछने वाली थी क्योंकि बहुत सारे ऐसे युवा आपको सुन रहे होंगे जो कलाकार बनना चाहते हैं आगे जाके, तो ये शॉर्टकट का रास्ता कितने दिन तक, अ, मतलब स्टेबल रह पाता है?
नहीं नहीं बिल्कुल, मैं तो सबसे यही कहती हूँ, whenever I go out to take workshops acting, आजकल मैं एक्टिंग वर्कशॉप्स भी जा रही हूँ, आई गो टू यूनिवर्सिटीज़, और वैसे भी लोग, हाँ, यहाँ पर भी Dehradun में भी आई थी, ग्राफिक एरा में मैंने workshop Lee.
हाँ, आप सिखा रही हैं, ट्रेनिंग दे रही हैं, देख रही थी।
I just went today with a blind, visually blind कहना गलत है, विजुअली इम्पेयर्ड, एक यहाँ पे नेशनल एन एच आई ऐसा कुछ है, टू एच
हम्म।
विजुअली इम्पेयर्ड लोगों का। So I like to spend some time with them, कुछ उनके साथ काम किया बच्चों के साथ। तो and I go to universities and I am part of the, I am associate professor in Mumbai University. तो मैं और लोगों का मतलब वो थिएटर और उसमें तो करते हैं, पर मेन उनका मकसद है नेचुरली कि they want to go into films. तो मैं यही कहती हूँ कि बेटा एक तो आसान रास्ता होता है, उसमें आप चलो आपको लगा कि चलो कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, स्पेशली गर्ल्स, और आजकल तो बॉयज़ को भी उतना ही डेंजर है, है ना। हाँ, because there lot of I think it's both ways ना आजकल। तो आपको वो एक आसान तरीका है, लेकिन वो आपको ज़्यादा दूर नहीं ले जाता। हाँ, आपकी डेस्टिनी में होता तो आप, बट I think वो जो डिफ़िकल्ट रास्ता होता है, अ, वो स्लो एंड स्टेडी, वो जो कहते हैं ना हमारा wins the race, I think that don't look for shortcuts in life, they lead you nowhere. आप वैसे भी शॉर्टकट लेंगे तो भटक जाएंगे।
अच्छा बताइए, वो जो लोग थे, जो डायरेक्टर्स थे, जो ऐसी चीज़ें कह रहे थे, तब आपको, तब आपको डर भी लगता था, उनके खिलाफ भी आपने बोल दिया। आज वही लोग आपको देखते हैं तो क्या सोचते होंगे, क्योंकि आज आप स्टार हैं, आज आपको, आ, एक मुकाम तक पहुंच चुकी हैं, क्योंकि ये ना तब वो नहीं पता होता है, नोबडी नोज कि आपका आगे जाके फ्यूचर कैसा होगा, क्योंकि तब आप शुरुआत थी, आपके इनिशियल डेज थे इस करियर में। अब कैसा वो मतलब सोचते होंगे? कुछ कभी बात
वो तो आपको उनसे पूछना पड़ेगा, but I am on very good terms.
नहीं, कभी टकराए दोबारा कुछ ऐसा?
नहीं नहीं, बहुत उसके बाद मैंने एक प्रोड्यूसर डायरेक्टर के साथ, बहुत बड़े प्रोड्यूसर, उनके साथ एक बहुत बड़ी हिट फिल्म भी की थी, and we were very clear कि I respect you sir and all that, बस वो था। क्योंकि और भी बहुत सारे हैं ना, और भी मतलब गुलशन तो भरा रहता है ना फूलों से। <laughs>
एक नहीं है,
तो हाँ, है ना, तू नहीं तो और सही।
कितनों का हो गया।
वहाँ, वहाँ इस मामले में तो they are very this thing कि चलो ऐसा नहीं कि I don't know, कुछ लोग होते होंगे vindictive, I don't know, but I don't think I faced that kind of thing.
समझ गई।
I, I don't think so, या मुझे ऐसा कुछ याद आ रहा है। हाँ, मतलब मैं कुछ मुँह फट हूँ या कुछ उससे वजह से कोई नाराज़ हो गया है या क्या हो गया, उसकी बात तो अलग है, but regarding that exploitation I don't think, because मुझे लगता है कि किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है, ख़ासकर यंग लोगों को मैं ये कहना चाहूँगी कि आपको अपनी इच्छा के खिलाफ कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता, but if you become weak and get exploited then it is your fault.
आप, आप अभी की बात करें तो, अ, आगे की क्या कुछ आपकी प्लानिंग्स हैं, मतलब किस तरह के प्रोजेक्ट्स आप करना चाहती हैं और या हैं पाइपलाइन में, और रिसेंटली क्या कर रही हैं?
रिसेंटली तो आजकल मेरा, अ, वो जो शो चल रहा है हप्पू की उल्टन पलटन, वो तो चार साल से चल रहा है, that is on air. और मैंने अभी दो फिल्म्स करी है which are being released on the pipeline. एक तो है दुकान, जो कि, uh, उसमें वो जमतारा की हीरोइन थी ना मोनिका, I think वो भी Dehradun से है शायद।
I think Dehradun से ही है वो। तो वो उसमें वो है, इट्स अबाउट एक गांव है गुजरात में जो कि अपनी वूम हायर पे रखता है, एक पूरा विलेज है। हाँ, it's a true story, it's based on that. तो वो दुकान है उस फिल्म का नाम, और वो एक फिल्म तैयार है। और एक है बिनी एंड बाबा, पंकज कपूर है उसमें, एंड मैं उनके साथ दूसरी बार आफ्टर प्रेम की दीवानी में I got the opportunity to work with him. और और एक मैंने अभी
दुकान ये क्या ओटीटी पे आएगी या प्रॉपर मतलब फिल्म ल-
अब ये उसका तो नहीं, देखो भाई हम तो कलाकार लोग हैं, हम काम कर लेते हैं।
नहीं, मैं इसलिए पूछ रही हूँ ना, मैं वहाँ पे फिर देखूंगी। <laughs>
हाँ तो आप देख सकते हैं, I have no idea.
true stories क्योंकि मैं बहुत देखती हूँ।
हाँ तो दुकान पता नहीं, I think they are planning to release it first. Binny and Baba also actually they film क्या अभी पोस्ट प्रोडक्शन स्टेज में होती है ना, डिपेंड्स ऑन या सो अभी they are not very clear, but either OTT और फिल्म्स कोई भी होगी।
अच्छा, अभी आपने थोड़ा सा कहा कि आप मुंहफट हैं, तो जैसे शाहरुख सलमान का आपने बताया वो कैसे हैं ऑफ द कैमरा, आप कैसी हैं सेट पे, आपका मूड कैसा रहता है?
देखो पहले तो मैं <laughs> जब सेट पे जाती थी तो वो Dehradun की पहाड़ी लड़की, तब तो मैं किताबों में घुसी रहती, अभी भी किताब तो पढ़ती हूँ।
तो डायलॉग्स आप कब रटती थी, मतलब अभी किताब में आप रहती थी?
तो डायलॉग तो मिल जाते थे ना, तो उसको प्रिपेयर करके, बट आप जब सेट पे बैठे हो, जब शूटिंग हो रही, क्योंकि बहुत टाइम मिलता है इन बिटवीन शॉट्स, लाइटिंग वगैरह, अब तो खैर जल्दी जल्दी करते हैं। तो अभी तो I am a very professional person, मतलब I get along well with everybody, क्योंकि उनके साथ काम करना है और ज़्यादा मैं अम, मतलब uh, काम से काम से मतलब रखती हूँ। दैट वे मैं बड़ी बोरिंग सी हूँ। uh, मेरे को मतलब <laughs> पार्टीज़ में ज़्यादा शुरू में तो एक
इतने चुलबुले आपने इतने अच्छे अच्छे रोल किए हैं और आप कह रहे हैं बोरिंग से।
अब बोरिंग मतलब रियल लाइफ में मैं I am a very serious person और मुझे अपना घर में रहना अच्छा लगता है, किताबें पढ़ना और I like nature की वॉक के लिए जाना और हाँ I enjoy, मतलब मस्ती करती हूँ सेट पे, लेकिन नॉट ऑल द टाइम, जैसा कि मेरा कैरेक्टर होता है ना bubbly most of the films या टीवी सीरियल्स में, लेकिन अपने आप में मैं काफ़ी मतलब introvert kind of a person हूँ। तो मैं या तो किताब या फिर अपने ग्रीन रूम में अपनी लाइंस रिवाइज करती रहती हूँ। और ये सब अगर बहुत ही अच्छा को स्टार है, जैसे कि जब मैं Kareena and all we used to have a wonderful time, हम लोग जब प्रेम की दीवानी में I remember अभिषेक और करीना लड़ते थे कि she is my aunty, she is no no I worked, I have done more films with her, और ये सब दोनों लड़ाई करते और करीना बोलती थी कि मैं तो तुमसे भी पहले जब Karishma used to, she used to come on the sets of Hero Number One and all those films, तो मतलब उनके साथ बहुत अच्छा, with Abhishek also, with Shahrukh and Salman also. और आउटडोर जब करते थे, आउटडोर्स में तो बहुत मज़ा आता था, मतलब वी यूज टू गो और लास्ट डे में there used to be a parties, तो सब हम लोग फैमिली की तरह बन जाते थे, तो बहुत ही आए मतलब बहुत अच्छा समय गुजरा। कभी कभी तो आपको गलत लोग टकरा जाते हैं क्योंकि परफेक्ट वर्ल्ड तो है नहीं, बट ज़्यादातर क्योंकि देखो भैया आप अच्छे तो जग अच्छा, सही है ना कि आप पे डिपेंड करता है।
टकरा ही जाते हैं।
तो I get I mostly get along well with कोई बहुत ही अबनॉक्शस आदमी या औरत हो तो फिर मैं तो अवॉइड ही करती हूँ, क्योंकि मेरे को ये सब टेंशन वेंशन नहीं चाहिए, काम है बस वही ठीक है।
अच्छा, एक और बात मैं जानना चाहूँगी, आ, जैसे आ, एक्टर में ये होता है ना कि कई तरह के रोल आप लोग निभाते हैं, आ, कई बार कभी ऐसा होता है कि आपको बहुत बबली सा रोल मिला है, चुलबुला सा रोल मिला है, वैसा सीन आपको करना है, लेकिन आपका कभी मूड अपसेट है किसी बात से और बहुत अपसेट है, आपको नहीं लग रहा कि आप कर पाएंगे, लेकिन फिर भी आपने वो परफॉर्म किया है ऑन कैमरा, कैसा?
ऑफ कोर्स वो तो करना ही पड़ता है, एक्टर की लाइफ है। हमारी ज़िंदगी में कभी वही जो कभी खुशियाँ होती हैं, कभी गम होती हैं, और हमको लेकिन वो कैरेक्टर जब करने लगते हैं we have to forget it. मैं तुमको एक इंसिडेंट, वो तो छोड़ो, एक हमारे नाटकों में एक कहावत है कि the show must go on. तो मैं तुमको इंसिडेंट बताती हूँ कि मैं काशी बनारस में मैंने एक प्ले खुद डायरेक्ट किया और I was playing the lead Santati, और वो एक डांसर की कहानी है और कैसे वो डांस करती है, हिस्टोरिकल पूरा वहाँ से। तो मेरी मम्मी मेरे साथ वहाँ आई हुई थी काशी, और शाम को आफ्टर रिहर्सल हम गंगा आरती वगैरह सब की। सुबह she had a stroke, मैं आई कट the thing, और, और मेरे I had वो थिएटर मिला था तो उसमें रिहर्सल करने जाना था। खैर एनीवे मैं उनके साथ हॉस्पिटल में गई, मैंने अपने बच्चों को बोला भाई मेरे मम्मी की तबीयत ख़राब है तो तुम लोग रन थ्रू कर लो मेरे बिना, म्यूज़िक व्यूज़िक यूज़ कर लो, लाइट कर लो। एंड एनीवे फिर वहाँ पे I was all alone, और एक नए शहर का जो होता था कि जा रही हूँ तो हॉस्पिटल में तो लोग कह रहे इतना लाओ इतना लाओ, और मैं जा रही हूँ एटीएम, वो एटीएम बंद है, छोटे शहर में तो एक जगह एटीएम बंद है, वहाँ एक में तीन हज़ार से ज़्यादा नहीं निकल रहे हैं। So you know visiting different places. और फिर जहाँ जिस मैं शो में हॉस्पिटल में फिर जहाँ पे वो मम्मी को तो आईसीयू में डाल दिया, तो दे वर टेलिंग मी ये दवाई लाओ वो दवाई लाओ, वो बोलते हैं I was the only one there. तो मैं फिर जहाँ नगर नागरिक सभा जहाँ हमारा प्ले होना था, उनके उनको पता चला तो उन्होंने कहा अरे किस हॉस्पिटल में, ही न्यू समबडी हॉस्पिटल। तो मैं एम्बुलेंस में मम्मा को उस हॉस्पिटल में ले आ रही थी, तो एक दिल्ली के एक जर्नलिस्ट का है रविंद्र त्रिपाठी जी हैं, उनका फ़ोन आया कि और कैसी चल रही है संतति की तैयारी। उनको पता था कि क्योंकि इंटरनेशनल थिएटर फेस्टिवल हो रहा था। तो मैंने कहा भाई तैयारी तो पता नहीं, मैं तो मम्मी को अभी मुझे हंस रही हूँ कि हॉस्पिटल लेके जा रही हूँ कि क्या। तो फिर उन्होंने डायरेक्टर को बोला एन एस डी के दिल्ली के, तो उसने फिर वहाँ जो का, बनारस का वो जो हेड था उसने बोला अरे भाई उनको कोई भेजो, She is हम वो अपनी मम्मी के साथ, तो, तो फिर वहाँ दो चार लोग आए और फिर एनीवे anyway, फिर मेरे डॉक्टर ने भी बोला कि उनके नियर डियर वंस को बुला दो। तो I called my brother और मेरी भाभी ने उसको बता दिया मेरे बेटे को, तो वो भी आ गया। तो ये लोग छः बजे पहुँचे और फिर मैं छोड़ के, हालांकि मम्मी तो आईसीयू में थी, उनको कुछ पता ही नहीं, और मैं फिर टैक्सी में गई, अपनी स्क्रिप्ट रिवाइज़ कर रही, और फिर छः बजे शो होना था, show started at seven and audience एक घंटे तक वेट करती रही। एंड मैंने प्ले किया, मुझे नहीं पता कैसा प्ले, उसके बाद बेचारे स्टैंडिंग ओवेशन दिया, क्लैप्स दिया मुझे। तो मतलब ये है कि I had to do the play और मेरे मतलब mother is in the ICU, so we have to do it, it is part of the actors जो होता है ना, show must go on. I have literally lived it. और ऐसा कई बार होता है कि कभी आप बहुत संजीदा होते हैं, कुछ प्रॉब्लम होती है, बट आपको आके कोई कॉमेडी सीन करना है तो आपको करना पड़ेगा क्योंकि ये आपका काम है।
मैम, आज आपको तमाम उत्तराखंड के दर्शक सुन रहे हैं, खासकर युवा भी आपको सुन रहे हैं, तो पहाड़ के युवाओं के लिए कोई संदेश आप देना चाहेंगे और खासकर उनको जो कि इसी फिल्म इंडस्ट्री में अपना करियर देख रहे हैं आगे?
ज़रूर, मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि ये बहुत सही समय है और यू आर सो लकी क्योंकि आजकल इतने सारे माध्यम आ चुके हैं, ओटीटी है, आपका यूट्यूब है, शॉर्ट फिल्म्स है। शॉर्ट फिल्म्स में उतना पैसा भी नहीं लगता अगर आप शॉर्ट फिल्म बनाएं, अपने कलाकारी दिखाएं और आप फेस्टिवल्स में उनको भेज सकते हैं और अवार्ड भी मिल जाता है। तो this is the ideal time और आप भले ही अपने अपने शहर में रहकर भी अपना टैलेंट दर्शा सकते हैं और बम्बई भी अगर आप जाना चाहें, क्योंकि अल्टीमेट तो वही वहीं जाना पड़ेगा, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप में टैलेंट है तो आपको दुनिया की <laughs> कोई ताकत नहीं रोक सकती। बस ये है कि आपको आ, सिर्फ ग्लैमर की वजह से एक्टर बनने की मत सोचिए, क्योंकि ग्लैमर के अलावा इट्स शेयर हार्ड वर्क और बहुत पेशेंस चाहिए और ऐसी ऐसी स्थितियों में हमको काम करना पड़ता है कि नॉट ओनली मतलब बड़े से बड़ा एक्टर भी अब धूप में ओपन में सीन कर रहा है तो फिर उसको चाहे वो मिस्टर बच्चन रहो चाहे शाहरुख खान हो, he has to do it, चाहे कंबल ओढ़ के कर रहे हो क्या। अभी जैसे मैंने एक डिज्नी हॉटस्टार के लिए एक शो किया, चिलचिलाती धूप में इधर एक कंबल डाल दिया और पूरी गर्मी हो रही है और डायलॉग बोले जा रहे हैं। तो ये सब परिस्थितियाँ, पेशेंस चाहिए। तो सिर्फ अगर आप ग्लैमर के लिए, पैसा कमाने के लिए, नाम कमाने के लिए एक्टर बनना चाह रहे हैं, नहीं, वो सब मिलता है, नाम, पैसा, शोहरत सब मिलती है, लेकिन उसका आपको कीमत <laughs> चुकानी पड़ती है through sheer hard work, patience, और आप में सिंसेरिटी होनी चाहिए अपनी कला के प्रति, एक सच्चाई होनी चाहिए। और अगर आपने ये, ये सपना देखा है कि आप एक अच्छे एक्टर बनना चाहते हैं, और फिर तो आपको कोई नहीं रोक सकता, बशर्ते you should have a little patience. Time लगता है। आप देखिए नवाजुद्दीन को चौदह पंद्रह साल के बाद ब्रेक मिला, या अपने देवेंद्र अहलावत ही हैं, उन्होंने पाताल लोक कितने सोलह साल के बाद उनको एक रोल मिला, सडनली ही इज़ नोटिस्ड. तो पेशेंस रखिए और पैशन होना चाहिए, एक इच्छा होनी चाहिए, और तो आपको कोई नहीं रोक सकता।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया उत्तराखंड Tak से बातचीत करने के लिए।
Thank you, it was a pleasure Sarita.